असलाम लेकूम आज मैं केक बना रही हैं वो भी इदे स्पेशल केक बना रही हूँ और इसको मैंने बनाया है ब्लैक बेरी जैम से बहुत ही यमी वाले केक हमारा रेडी हुआ है कलर तो इसका बहुत ही प्यारा सा आया है और खाने में बहुत टेस्टी है ये केक ये मैं मैदा ले रही हूँ टू कप क्योंकि मैं बड़े सा इसका केक बनाऊंगी और दो कप मैदा लिया है इसको मैं अच्छे तरीके से पहले दालूंगी इसमें मैं डालूंगी तक्रीवें टो एंद हाफ टी एस्पून बेकिंग पॉर्डर 2 Cups मैदा और 1 फॉर्थ टी एस्पून इसमें मैं सॉल्फ डाल हूं तो दो कप मैदा मैंने लिया धाय चम्ची मैंने बेकिंग पॉर्डर लिया है और वन फूर्स टीए स्पून सॉरी मैंने नमक लिया है ये तीनों चीजों को अच्छी तरह किसे मिक्स करूंगी और साइड में रख लिया है और यहां पर मैंने लिया है फूर पीसे अंडा और इसको मैं बीट कर लोगी दो से तीन मिनट इसको और जिए जब अंडा बहुत अच्छे से बीट हो जाए उसके बाद इसमें मैं डाल लिए हूँ वन एंड हाफ टीए स्पून शुगर अच्छा शुगर मैंने नॉर्मल वाला लिया है और यहां पर जिस डिश में मैं बेक करूंगी केक उसमें मैंने वह बटर लगा के फ्र के साथ बेटर को और यह अंडा शुगर वाला बैटर हमारा रेडी हो गया है इसमें यह मैदा को मैं धीरे-धीरे दो से तीन बार करके मिक्स करूंगी अच्छा बहुत केर्फुली वरना मैदा उड़ने लगता है तो अंडा और मैं शुगर का बैटर था और मैदा सॉल्ट और बेकिंग पॉARडर को मैंने मिक्स करक लिए था वो अब मैं इसमें 2 से 3 बार करके एड़ कर रही हूं और साथ ही बिलेंडर को चला भी रही हूं कде सारा चला गया इसमें एक पर एस्पून से पहले मैं मिक्स कर लेती हूँ फिर मैं ब्लेंडर यूज़ करूँगी और ये मिल्क और बटर जो मैंने मिल्क करके रखा था इसमें मैं 3 टी एस्पून डाल दी हूँ वैनिला एसेंस ये तीन चम्टी वैनिला एसेंस चला गया मिल्क, बटर एंड वैनिला एसेंस और इसमें थी टी एस्पून ही ओयल भी डाल लें हूँ मिल्क, बटर, वैनिला एसेंस है और ओयल और ये जो अंडा, शुगर और मैदे का बैटर मैंने बनाया है उसमें मैंने धीरे-धीरे करके मिक्स कर लिया है और एक बड़ इसको पहले चला लूँगे अच्छे दरीगे से और ये देखें कितना थिक-थिक सा ये है इस पैन को मैंने फ्रीजर में लग दिया था इसमें मैंने मैदा नहीं स्प्रिंकल किया है केक हमारा वेक हो रहा है उसको मैंने और में डाल दिया है अब मैं आ जाती हूँ ब्लैक बेरी जैम बनाने के लिए तो ये थोड़ा सा जैम मैंने लिया है तकरीबन 25 ग्राम होगा और ये इसमें मैंने डाला है हाफ कप शुगर अच्छा बेरी को काटने की ज़रूरत नहीं मैंने डायेक्ट उसको वाश करके और उसको शुगर डालके बिल्कुल लो फ्लेम पे रख देना है थोड़ी देर के लिए पांच से देस मिनिट में ये शुगर मेल्ट हो जाता है और इसमें अब मैं डालूंगी शुगर मेल्ट हो गया है अब मैं इसमें डाल नहीं हूँ लेमन का जूस वन लेमन का जूस डालना है इसमें तो बहुत अच्छा से इसका टेस्ट आ जाता है वैसे भी इसको ब्रेट से खाएं और रोटियो पराटों से बहुत मज़ा आता है खाने में ये बेरी का जैम और अभी मैं बहुत थोड़ा से बनारी हूँ सिर्फ केक के लिए ये बेरी हमारा बिल्कुल गया है अभी इसको मैं ब्लेट कर लूँगी और इसमें सीड होता है तो इसलिए मैं इसको छानूँगी वरना केक में सीड आ जाएगा और जिस पैन में मैंने इसको पकाया थे फर्स टाइम उसी में फिर इसको मैंने वापस डाल दिया है और एक बॉइल आने तक और पकाऊंगी के जैम हमारा थोड़ा थिक थिक सा हो जाए और जैम के कलर भी बहुत प्यारा होता है बहुत जयादा इसको नहीं पकाना है वरना बहुत ड्राइव हो जाए गई है तो बहुत एजी है घर में जैम बनाना है बहुत एजी है इसके पहले भी मैंने बना कर दिखाया है वीडियो पे अप्लोट किया है और ये केक भी हमारा बेख हो चुका है यहलका से उपर से ब्राउन हो गया इसको मैं नाइप से मैं निकाल लूँगी और इसके मैं तीन पीसे करूँगी एक लेयर इसका निकल गया और बागती जो बचा है उसके दो पीसे जौर हो गया ये केक बड़े साइस का बन रहा है और इसके लेयर भी तीन लेयर है ये जैम हमारा रखा हुआ दिख रहा है सामने और ये हाफ कप मिल्क लिया इसमें पीन चार ड्रॉप्स मैंने वैनिला एसेंस डाला है और एक बार अब फिर मैं लेयरिंग हूँ यहाँ पे बटर बटर मैं अभी यूज़ करूँगी 200 ग्राम्स और इसमें मैं 2 कप्स आइसिंग शूगर डालूँगी और ये मैं क्रीम बनाऊंगे इसका 200 ग्राम्स बटर 2 कप्स आइसिंग शूगर और इसमें 1 टेबले स्पून मैंने मिल्क भी डाला है 2 टेबले स्पून हो गया मिल्क इसमें चला गया और इसमें 2 से 3 टी स्पून ही वैनिला एसेंस इसमें डालूँगी 200 ग्राम्स बटर 2 कप्स आइसिंग शूगर 2 टेबले स्पून मिल्क और 3 टी स्पून वैनिला एसेंस इन सब चीजों को डाल कर अच्छी तरिके से मैंने एक बार फिर से बीट कर लिया है और ये केक का मैंने फिर्स लेयर रखा है और हाफ कप मिल्क में मैंने वैनिला एसेंस कुछ ड्रॉप्स डाले थे उस मिल्क को इसमें पहला रही हूँ और उसके बात अवी जो मैंने आईसिन शुगर वाला क्रीम बनाया था बटर और क्रीम आईसिन शुगर डालके उसको मैं उसके ओपर फेलाऊंगी और उसके ओपर ये थोड़ा से मैं जैन्ली मैं डालूँगी बहुत मज़े का बहुत यमी वाला ये केक हमारा रेडि होने वाला है हलके हाथों से इसको मैं क्रीम के साथ जैम को मिक्स करूँगी और इसके उपे मैंने सिकंड लेयर रग दिया है और इसपे भी पहले की तरह इसपे भी मैं मिल्क पहले डालूंगी मिल्क के बाद वो बटर वाला क्रीम डालूँगी बटर और आइसिंग चुगर वाला और उसके उपर से फिर से मैं बेरी का जैम लगाऊंगी इसको भी हलके हाथों से मिक्स कर लूँगी क्रीम के साथ जैम को कितना प्यार कलर इसका आया है और यह मैंने ठर्ड लेयर डाल दिया इसके उपर भी में मिल्क डालूँगी बचावा जो मिल्क है वह मैं एड़ करूँगी और उसके बाद फिर मैं क्रीम लगाऊंगी क्रीव के बाद फिर से मैं इस पर जैम लगाऊंगी और किसी भी टूट पीक से या नाइफ केस से इसमें हलका सा डिजाइन करूंगी इस कलरफुल केक को देखकर बच्चे भी खाने के लिए तयार हो जाएंगे तो सब इस इद पे इस केक को ज़रूर बनाना ट्राइ करना और इद केक दो दिन पहले बना कर फ्रिज में रख दे कोई भी गेस्ट घर में आया उसको भी खिला सकते हैं और इसको मैं कट करती हूँ अच्छा इस पे मैंने वाइट चॉक्लेट लगाया है और बेरी है यह आप्शनल है वाँ बहुत मज़े का बहुत टेस्टी है कलर तो इसका बहुत ही लाजवाब सा हुआ है माशालला यमी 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 यह यह बेरी वाला केक हमारा रेडी हो गया है सब इसको ज़रूर ट्राइ करना इद में बहुत इजी बनाना बहुत घर में हर कुछ होता ही है बस थोड़ा बहुत बटर अगर ज्यादा है तो मार्केट से इंसान ला सकता है बहुत इजी वाला मैंने बताया सब इसको ज़रूर ट्राइ करना खाना इंजॉय करना